स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल b.Ed exam पे। और दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं b.ed 4th semester के पेपर यानी कि एग्जामिनेशन 2020 का पेपर है। और दोस्तों ये पेपर है health and physical education का। जैसा कि आप सभी को पता है दोस्तों कि b.ed 4th semester में अगर हम बात कर रहे हैं वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी की, तो आपके कुल छः ऑप्शनल सब्जेक्ट्स होते हैं, जिसमें से कि health and physical education का पेपर जो होता है बहुत ही फेमस है, बच्चों के अंदर काफ़ी प्रचलित है और ज़्यादातर कैंडिडेट इस सब्जेक्ट को ऑप्ट करते हैं। इसका कारण भी ये है कि आपको ये कहीं ना कहीं चल के आपकी आगे आने वाली जो आगामी शिक्षक पात्रता परीक्षाएं हैं उसके लिए भी तैयार करती हैं। साथ ही साथ इस विषय का जो सिलेबस है वो आपने अभी तक की जो इंटर तक की पढ़ाई की होगी या ग्रेजुएशन तक की पढ़ाई की होगी, उसमें आधे से ज़्यादा सिलेबस आपने कभी ना कभी अपने शैक्षणिक जीवन में उसको पढ़ा हुआ है। तो इस तरह से आप उसे अपने शब्दों में व्यक्त करने में सक्षम हो पाते हैं, तो इसलिए भी बच्चों के अंदर ये सब्जेक्ट काफ़ी प्रचलित है। आइए देख लेते हैं इसको, प्रश्नों को एक एक करके और समझने का प्रयास करते हैं कि प्रश्न किस प्रकार से आते हैं, जिससे कि आप आपकी आगे आने वाली जो परीक्षाएँ होंगी उसके लिए अपने आप को भलीभांति तैयार कर पाएँ। तो चलिए पहला प्रश्न देख लेते हैं खंड अ से, जो कि अति लघुत्तरीय प्रश्नों का खंड होता है। यहाँ पे दोस्तों एक बात ध्यान देने की है कि आ, समय सीमा जो आपकी परीक्षा की है वो तो तीन घंटे है, परंतु इस परीक्षा में आपको जो अधिकतम अंक निर्धारित किए गए हैं वो मात्र पचास ही है। तो पहला प्रश्न लेते हैं दोस्तों खंड अ से। और आपको यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान देनी है कि यहाँ पे आपको हर एक प्रश्न के मात्र एक अंक दिए जाएंगे। तो पहला प्रश्न है दोस्तों, explain the concept of physical education, शारीरिक शिक्षा की अवधारणा स्पष्ट कीजिए। प्रश्न दो है डिफाइन physical education, स्वस्थ स्वास्थ्य शिक्षा को परिभाषित कीजिए। प्रश्न तीन है explain the concept of wellness, स्वास्थ्य होने स्वस्थ होने की अवधारणा को स्पष्ट कीजिए। अगला प्रश्न ले लेते हैं दोस्तों, प्रश्न संख्या चार, no life without water clarify, अर्थात जल बिना जीवन नहीं, स्पष्ट कीजिए। प्रश्न संख्या पांच है what are the effects of pollution, प्रदूषण के क्या प्रभाव हैं। प्रश्न संख्या छह है डिस्क्राइब ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम, मानव पाचन तंत्र के बारे में बताइए। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्योंकि एक नंबर का प्रश्न है, बहुत ज़्यादा डिटेल में आपको लिखने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपके पास इस तरह का प्रश्न आ जाए जैसे कि मानव पाचन तंत्र के बारे में बताएं, तो आप सिर्फ मानव पाचन तंत्र की आ, आ, क्या रोल होता है पाचन करने में, सिर्फ उसको सारांश में लिखने का प्रयास करें। ये ना जाए कि इसके विभिन्न भागों को आप यहाँ पे एक्सप्लेन करने लगे। मात्र मानव पाचन तंत्र की जो परिभाषा होती है उसको आप यहाँ पे बताएं।
प्रश्न संख्या सात है, discuss the treatment of sprain and strain, मोच और खिंचाव के उपचारों का वर्णन कीजिए। प्रश्न संख्या आठ है, describe postural defect among school childrens, यानी कि विद्यालयी बालकों में आसन संबंधित त्रुटिपूर्ण दोषों का वर्णन कीजिए। अर्थात दोस्तों कि जो स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे हैं, अक्सर कई बार वो उनके बैठने का जो आसन होता है यानी बैठने का जो तरीका होता है, कई बार वो त्रुटिपूर्ण होता है, उसमें कुछ खामियां होती हैं जिसकी वजह से उनके गर्दन में, हाथ में या कमर में मोच आ जाती है या दर्द रहता है, जो कई बार काफ़ी मतलब आपको एक पीड़ादायक रूप भी ले लेता है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में आपको यहाँ पे चर्चा करनी। तो यहाँ भी मात्र परिभाषा ही देनी, कुछ वैसे पोस्चर के नाम ले लेना कि गलत तरीके से बैठना, गर्दन झुका कर बैठना, ये कुछ आप यहाँ पे लिख सकते हैं। प्रश्न संख्या नौ है, describe the importance of physical fitness, यानी कि शारीरिक सौष्ठव का महत्व समझाएं। अर्थात कि जो हृष्ट पुष्ट शरीर होता है उसके महत्व के बारे में आपको बताना है कि एक व्यक्ति के जीवन में इस शारीरिक सौष्ठव यानी कि हृष्ट पुष्ट होना कितना महत्वपूर्ण है, किस प्रकार से लाभ पहुंचाता है। आखिरी प्रश्न है खंड अ से, जो कि है describe fracture and first aid for them, यानी कि फ्रैक्चर, अस्थि भ्रंश और उनके प्राथमिक उपचारों के बारे में बताएं। अब चलते हैं हम लोग दोस्तों खंड बी यानी कि सेक्शन बी के अंदर, और सेक्शन बी से हम लोग प्रश्नों को ले लेते हैं। सेक्शन बी में देखते हैं, ये अभी आपका लघु उत्तरीय प्रश्नों का है, और यहाँ पर जो हर एक प्रश्न के लिए आपको जो अंक निर्धारित किए गए हैं वो है पाँच अंक। जैसा कि हमारे मेन पेपर में होता है, खंड ब में, खंड ब में हर एक प्रश्न के लिए आपको कुल आठ अंक मिलते हैं। तो यहाँ पर आपके लिए जो अंक निर्धारित है वो आठ नहीं बल्कि वो पाँच अंक है। शब्दों की सीमा पूर्ववत ही आपके 200 शब्दों की है, तो आप शब्दों की सीमा के लिए चिंतित ना हो, परंतु अंक यहाँ पे कुछ स्केल डाउन कर दिए गए हैं, कुछ कम कर दिए गए हैं, यानी कि अब ये पाँच हो गया। तो आप हर एक ऑप्शनल पेपर में आपके इसी तरह से अंकों का निर्धारण है हर खंड के लिए। आइए पहला प्रश्न देख लेते हैं खंड बी से, यानी कि सेक्शन बी से। और पहला प्रश्न है प्रश्न संख्या दो, describe the aims of health education, स्वास्थ्य शिक्षा के उद्देश्यों का वर्णन कीजिए, अथवा what are the steps to improve the health of malnutrition students, कुपोषित छात्रों के स्वास्थ्य सुधार के क्या उपाय हैं। यानी कि दोस्तों ऐसे छात्र जो शारीरिक रूप से कुपोषित है, जिनको पर्याप्त भोजन या संतुलित भोजन नहीं मिल पाता, उनके उपचार के लिए उनको होने वाली समस्याओं का हम किस प्रकार निदान कर सकते हैं वो यहाँ पे आपको बताना है। प्रश्न संख्या तीन ले लेते हैं, describe the importance of physical education, शारीरिक शिक्षा के महत्व का वर्णन कीजिए, अथवा आप लिख सकते हैं what is importance of physical training in health education, स्वास्थ्य शिक्षा में शारीरिक प्रशिक्षण का क्या महत्व है।
अगला प्रश्न लेते हैं, प्रश्न संख्या चार, discuss the factor which influences the health of the child. बालकों के स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले कारकों का वर्णन कीजिए। अथवा आप लिख सकते हैं what do you understand by school cleanliness, विद्यालय स्वच्छता से आप क्या समझते हैं। प्रश्न संख्या पाँच देखते हैं, डिस्कस कम्युनिकेबल डिजीजेस, संक्रामक रोगों की विवेचना कीजिए। अर्थात दोस्तों संक्रामक रोग वे रोग होते हैं, कम्युनिकेबल डिजीजेस हम ऐसे डिजीजेस को कहते हैं जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक हवा, छूने या पानी के माध्यम से फैलते हैं। तो इस तरह के रोग जो होते हैं बहुत ही खतरनाक होते हैं, शारीरिक रूप से व्यक्ति को बहुत ही कमज़ोर बना देते हैं। इसका बहुत ही ताज़ा और बहुत ही आ, आ, मतलब आप कहें विकराल रूप जो आप, आप अभी वर्तमान समय में देख सकते हैं, ये है कोरोना। जो कोरोना यानी कोविड नाइन्टीन का जो संक्रमण है ये वायरस द्वारा, और ये एक कम्युनिकेबल डिजीज है और आप इसका प्रकोप, इसका प्रभाव तो आप खुद भी महसूस करें, खुद भी समझ सकते हैं। तो इस प्रकार के डिजीज खासतौर पर जो वायरल डिजीज होती है, यानी वायरस जो फैलाता है डिजीज, जिसके कारण आपके एक ऐसी बीमारी हो जाती है जो कि एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक फैलती है, ये सारी बीमारियां आपकी कम्युनिकेबल डिजीजेस कहलाती हैं। अथवा आप लिख सकते हैं पांच के, what are the benefit of yogic exercise, यौगिक अभ्यासों के क्या लाभ हैं। प्रश्न संख्या छह ले लेते हैं, what do you understand by personal cleanliness, यानी कि व्यक्तिगत स्वच्छता से आप क्या समझते हैं। तो व्यक्तिगत स्तर पर हम लोग क्या सफाई रख सकते हैं, क्या स्वच्छता मेंटेन कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें आपको बतानी है, उसका क्या प्रभाव हमारे जीवन पे पड़ता है, हमारे स्वास्थ्य पे पड़ता है, ये सारी बातें यहाँ पे चर्चा करेंगे। अथवा आप लिख सकते हैं discuss the biological principle of physical education, शारीरिक शिक्षा के जैविक सिद्धांतों की व्याख्या कीजिए। तो जो शारीरिक शिक्षा के अंतर्गत जो हम लोग चीज़ें पढ़ रहे हैं, जैविक सिद्धांत मतलब जो शारीरिक शिक्षा के अंतर्गत हम किस तरह से अध्ययन करें कि जो हमारे शरीर के अनुसार वो शिक्षा हो और शरीर को स्वस्थ और सुदृढ़ बनाने में हमें सहायता करे। अब चलते हैं सेक्शन सी यानी कि खंड सौ में जो होता है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस का, दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों का। तो यहाँ से नए प्रश्न ले लेते हैं दोस्तों। प्रश्न संख्या सात जो पहला प्रश्न होता है, यहाँ पर उससे पहले मैं आपको बताऊं दोस्तों कि यहाँ पर मात्र आपको दो ही प्रश्न करने हैं, मगर यहाँ पे जो अंक निर्धारित है हर एक प्रश्न के लिए वो होगा साढ़े सात अंक यानी कि सेवन एंड हाफ। तो आपको कुल मिलाकर पंद्रह अंक यहाँ पे मिलने वाले हैं। तो खंड सौ में जो शब्दों की सीमा है वो तो पूर्व की तरह यानी कि पहले की तरह पाँच सौ शब्द में फिक्स है, निर्धारित की गई है, परंतु जो अंक आपको मिलेंगे वह यहाँ पे हैं साढ़े सात अंक। तो मात्र आपको दो प्रश्न करने हैं, तो आप कोई भी प्रश्न इनमें से सेलेक्ट कर सकते हैं और जो अच्छा लगे सबसे बेहतर तरीके से आप लिख सकते हैं उन्हीं का चुनाव करें आप। तो पहला प्रश्न देख लेते हैं, discuss the meaning and meaning need and scope of health education, स्वास्थ्य शिक्षा के अर्थ, आवश्यकता एवं क्षेत्र की विवेचना कीजिए। प्रश्न संख्या आठ है, discuss the need and importance of sports, खेलों की आवश्यकता एवं महत्व का वर्णन कीजिए। प्रश्न संख्या नौ है, what is importance of physical training in health education, स्वास्थ्य शिक्षा में शारीरिक शिक्षण का क्या महत्व है, यानी कि स्वास्थ्य शिक्षा में शारीरिक शिक्षण का क्या महत्व होता है, किस तरह से शारीरिक शिक्षण की प्रक्रिया स्वास्थ्य शिक्षा को आ, समझने में हमें मदद करती है, ये सारी चीज़ें, या किस तरह से स्वास्थ्य शिक्षा जो है आपके शारीरिक शिक्षण का एक अभिन्न अंग होता है, इस तरह से हम इन प्रश्नों के उत्तर देंगे। प्रश्न संख्या 10 है, what do you understand by increasing global warming, यानी कि वैश्विक ताप वृद्धि के बारे में आप क्या जानते हैं या आप उसे क्या समझते हैं। प्रश्न संख्या 11 जो कि खंड स से अंतिम प्रश्न है वो देख लेते हैं यहाँ पे, why first aid is necessary in school. First aid necessary क्यों है स्कूल्स में, यानी कि विद्यालय में प्राथमिक उपचार क्यों आवश्यक है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोगों ने जो पूरा पेपर है उसको समाप्त किया है और खंड सौ से भी सारे प्रश्न देख लिए। तो हमने देखा दोस्तों कि ऑप्शनल पेपर में जो भी प्रश्न अभी आपने देखा, इसको अगर मैं अनुमान लगाता हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग भी ये सारे प्रश्न जो हैं कहीं ना कहीं इसको अपने शब्दों में व्यक्त कर सकते हैं। इसी वजह से जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्ट में भी आपको बताया कि ये जो विषय है छात्रों के बीच में काफ़ी प्रचलित है और बच्चे इसको ज़्यादा ऑप्ट करते हैं। तो अगर आपका भी झुकाव साइंस के विषय की ओर है, और इस सब्जेक्ट को लेने का फ़ायदा भी ये है कि यहाँ से काफ़ी प्रश्न आते हैं, चाहे आप कोई भी परीक्षा दें, क्योंकि ये वैज्ञानिक एक विज्ञान आधारित सब्जेक्ट है तो यहाँ से प्रश्न बनते हैं। और ये आपके आपस के वातावरण से संबंधित कई सारे प्रश्न हैं, तो वो सारी चीज़ें आपको परीक्षा के हिसाब से भी तैयारी करने में मदद करती है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि ये वीडियो जो हमने अभी चर्चा की है ये आपको एक तैयारी करने में, एक प्रश्नों के आकार और प्रश्नों के प्रकार को समझने में मदद करेंगे, जिससे कि आप अपनी आगे की तैयारी या ऑप्शनल जो सब्जेक्ट होंगे, वैकल्पिक विषय जो हैं, उनके चुनाव करने में आपको काफ़ी हद तक मदद करेगी और आप एक सही और सटीक स्थिति में होंगे कि आप कौन सा ऑप्शनल सब्जेक्ट चुन सकते हैं। तो दोस्तों आ, मिलते हैं हम लोग फिर अगले एक नए वीडियो में, जहां पर हम एक नए ऑप्शनल सब्जेक्ट के बारे में चर्चा करेंगे और वहां के प्रश्न पत्र को देखेंगे। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद। और आप सभी लोगों से हाथ जोड़कर विनती है कि आप अपना और अपने घर वालों का पूरी तरह से ख्याल रखें। इस महामारी के समय में अपना ध्यान रखना ही अपने आप में एक बड़ी सफलता, एक बड़ा विजय है। तो मिलते हैं अपने दोस्तों हम लोग अगले वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद।